हेलो नमस्कार, मैं Dr Naval Patel, डर्मेटोलॉजिस्ट एवं hair transplant surgeon Aura Clinic Raigarh Chhattisgarh. Hair transplant की सीरीज़ के इस वीडियो में आज मैं डिस्कस करने वाला हूं कि हेयर ट्रांसप्लांट में आज के डेट में कौन-कौन से टेक्निक्स अवेलेबल हैं। बहुत सारे लोग यूट्यूब में देखते रहते हैं और क्लिनिक में आके बताते हैं कि सर हेयर ट्रांसप्लांट कराने में बहुत ज़्यादा पेन होता है, इतना बड़ा-बड़ा चीरा टाका लगा दिया जाता है, बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस होता है, तो ये हम कैसे कराएं, क्या ये सेफ़ है, सेफ़ है या नहीं है, और किस टाइप के सर्जरीज अवेलेबल हैं। देखिए, मेरा आपसे अनुरोध यही है कि आप एक ऑथेंटिक यूट्यूब चैनल्स जैसे डर्मेटोलॉजिस्ट और हेयर ट्रांसप्लांट सर्जन द्वारा बनाए हुए यूट्यूब चैनल्स को ही सब्सक्राइब करें और उनके वीडियोस को फॉलो करें। यूट्यूब चैनल्स में बहुत सारे, अ, केवल पेशेंट द्वारा बनाए हुए जो अनप्रोफेशनल हैं उनके द्वारा वीडियोस बनाए हुए हैं, आप उनको देखेंगे, मिसगाइड होंगे। ये इन चीज़ों से आप बचिए। हेयर ट्रांसप्लांट में दो तीन तरीके होते हैं। शुरुआत में इनमें क्या हुआ था कि हेयर ट्रांसप्लांट में चीरे लगाकर, मतलब आपके सिर के पीछे से जहाँ से ग्राफ्ट लिया जाता है, चीरा दिया जाता है, वहाँ से स्किन की पट्टी निकाली जाती है और उनमें से ग्राफ्ट निकाले जाते हैं। धीरे धीरे समय के साथ में एडवांस पद्धति आती गई और आजकल FUE technique, follicular unit extraction, मतलब बालों के जड़, फॉलिकल के यूनिट होते हैं, उन यूनिट में एक, दो या तीन बाल भी हो सकते हैं। उनको मशीन के द्वारा, एक तरह से ड्रिल बोल सकते हैं, मशीन के द्वारा उनको सिलेक्ट करके निकाल करके आपके जहाँ पे बाल्ड एरिया है वहाँ पे रोपित किया जाता है। ये सबसे अच्छा प्रोसीजर है, लेकिन इसमें समय ज़्यादा लगता है, स्कार नहीं हो सकता है, अ, पेन नहीं होता है, और आप अपने आज अगर आपने हेयर ट्रांसप्लांट कराया है तो कल ही आप अपनी ड्यूटी पे ज्वाइन कर सकते हैं। आज के डेट में हम अधिक से अधिक लोगों को यही रिकमेंड करते हैं कि हेयर ट्रांसप्लांट के लिए अगर आपका प्लान है तो आप FUE टेक्निक का या FUE टेक्निक के सहारे ही आप अपने हेयर ट्रांसप्लांट कराएं, जिससे आपको डर नहीं है, रिस्क नहीं है, पेन ज़्यादा नहीं होगा, आप अपनी ड्यूटी जल्दी रिज्यूम कर सकते हैं और पीछे हिस्से में आपको स्कार भी नहीं दिखेगा। साथ ही साथ में आज के डेट में रोबोटिक हेयर ट्रांसप्लांट आ गया है, परंतु उन रोबोट को चलाने के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्सपर्ट टेक्नीशियन या डॉक्टर की ज़रूरत होती है। यह पद्धति उतना सक्सेसफुल नहीं है। मेरा एडवाइस मेरे पेशेंट, मेरे सब्सक्राइबर या अन्य लोगों के लिए यही है कि हेयर ट्रांसप्लांट करवाने के इच्छुक हैं तो आप प्रॉपर क्लिनिक में विज़िट करें, उनसे समय लें और अपने डॉक्टरों को आप अपनी समस्याएं, क्या ग्राफ्ट कराना चाहते हैं, कितना ग्राफ्ट कराना चाहते हैं, इसके बारे में अवगत कराएं। इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ और अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। मेरे वीडियोस आपको अगर अच्छे लगते हैं तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को हिट करें।